नाम क्या है अपका कमलेश कुमार पासी कमलेश पासी किया था मामला यह था कि हम लोग अपने घर में दिवाली के तयारी पूरी कर रहे थे दस मीटर दूर से साले मादर चोच पासी मैं तुछको माज डालूंगा निकल बाहर लाटी डंडा सब लेके पीड़ते हुए मेरे द लेकिन इस खेल में एक ऐसा निकल कर आया है क्या नौमे अपका कमलेश पासी की जमीन है यहाँ पर और इनकी जमीन इनको मारा गया पीटा गया लेकिन इनकी तरफ से FIR अभी तक नहीं लिखी गई एक सवाल यह कफी वाजिब सवाल है कि और लोगों की तरफ से कर दिया गया इनकी तरफ से किया जाएगा तो हम लोगों लड़ाई होगे तहम हम लोग पोचे हम लोग पर गाली इंडिया चाहिए लेकिन लोग सब के नाम लिखां आपका भी है आपके भी पता रहे हैं प्राइब वहां पूरी है और आते हैं सर और रात में गिराब ही देते हैं दिन में भी गिरा देते हैं सर्म हम गरीब आदमी हैं सर देखो लट्ट परी है सर्व ख्राइब बिमारे खाए तो सोच सकते हैं? अगर आप पिछड़े समाज या जिस एकदम मुझलिम तरीके से हो तो आपको जीने का अधिकार नहीं है लेकिन अधिकारियों से सो सहब से और स्पी सहब से अभी कल उनसे भी मुलाकात करेंगे कि आखिर इस मामले में आपने किया क्या क्या इन गरीबों को अपने घर में रह पहले एक वीडियो सोसल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हुआ है जिसमें देखा गया है कि दो पच्छों के बीच में लाठी डंडों से बहुत भीशन मारपीट होती है यह वीडियो आपको बता दे कि इसी जगे का है इसी हाइवे का है जिसके बाद से यह कहा जा रहा इस पर हम घर वालों से भी जानने के कुशुश करेंगे और एक-एक क्या मामला था इस बिशाय में आखिर क्यों रंजिस क्या थी जमीनी विवाद था या किसलिए घटना हुई है और जिसको लेकर दोनों पक्छों में कहें तो यह कहा जा रहा है पुलिस के उपर भी क्या सब्सक्राइब? वहां मैं मेरी पतनी आदार आदमी कोई नहीं था या मेरे मेरा परिवार था उसके बाद हम अपने बीच बचाओ के लिए घर से लाठी रंडा लेके निकले तब तक दो तीन लट हमारे पढ़ गए हां हमारे चोटिल है उसके बाद ये लोग काफी लोग आ गए फिर दूसरी जमीन विवाद किया है आपने इसे खरीदी था खरीद था है और लूग यहां का पूर प्रदान सूर्भान सिंग वह उनके गाइंग पूरी आक आती है ध्मकाती है कहती है जो की नियाले में मामला चलता लहता है मार डालने की धमकी बार-बार दी जाती है सबसूचना शब बेस्सी न कि अपना कव भी तरक आप आपने की बारा पेश्यार क्वाता है जिसका नाम मैंने डाला थाौ उसका और देता हूं सबसे पहले आपको बता दे कि पूरे मामले में जिस तरीके से दोनों पक्छों के बीच में लाठी डंडे चलते हैं इधार भाई चोटील है क्या नाम है आपका पंकत सिंग आप भी उनी के समाथ से हैं आपकी भी जमीन यहीं पर है अच्छा मेरे पिता ने उनी सो चियान नम मृणiblit को मृण की जमीन है है क्या है एक ऐक नियुक्त है पासी जी में एक मौरिया जी जिया जी की चैनल डर्ली की है फिरने वचार एक हृण और 1996 से इसमें बना के रह रहे हैं उन्होंने 2021 में इसका बैनामा करा किया और हम लोगों को धमका रहे हैं कि इसको खाली कराने के मूड में आए थे तब यहां दो पच्छो में मार पीठ हो गई हम लोगों ने फाई आर की है अभी मेरा मेटकल हुआ है और एक्सरा अक्सरा नह यह था पर यह नहीं है हमारे तकी आधियां यह जमीन अधिद अली गालिवा ली सर्थराल मुशाहेब अली निवाची ग्राम भाइव भाइपूर ताना भदोखा रादरेली से इस्टाम पर नामा के रूप में खरीदी थी 2021 में हमारे तीता जी की मुरत्यू हो गई उसके बाद साथ दिशंदर 2021 को दैनामा करा लिया सुर्भान सिंग निवांची ग्राम धायतुर अतनी पत्नी और देटों के नाम तूरा 6 दिश्वा कतलाट तूरा दैनामा करा लिया तो आप देख सकते हैं कि तीन व्यक्ति हैं तीनो व्यक्ति दिव्यांग है लेकिन जिस तरीके से अब प्रधान जो पूर प्रधान है यहां के वो बता रहे हैं कि यह जमीन हमारी है इस जमीन को खाली कर दीजिए यह चार माकान बने हुए है चार अलग अलग लोगों के हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर यह नियाए वववस्था कहा जाए इसको किस तरीके की प्रणाली है वह आप आईए जरा इसमें सबसे बड़ा जो लोचा मुझे लगा है सबसे बड़ा लोचा यह लगा है कि एक पक्च के द्वारा 10-15 लोगों के खिलाप फायार दज कराई जाती है उसके बाद उसको क्रॉस करने के लिए 17 लोगों के खिलाप मुकदमा दूसरे पक्च से कर दिया जाता है नहीं पुरधान जी के पक्च से कर दिया जाता है ल बता सब्सक्राइब लोग पीटा गया हमारे उंको चोड़िये तीन लोग को छोड़ दीजिए हमारे ऊपर उपरashcidos בהयल है तो हम पचास हम नहीं लिखंगे बार बार कद जा रही क्या अब इसम हो धे कि नहीं हमको यही कहें के वापत कर दिया जाता है अच्छा तो आप देख सकते हैं कि इस पूरे मामले में इसका पूरा बीवरन हम देंगे पूरा जितने भी डाकुमेंट हमको मिलें उसका एक पूरा अलग वीडियो भी बनाएंगे कि आखिर इस मामले में हुआ क्या है लेक लेकिन कि Sridhar Yogi की सरकार है कि किया दर्ट वीडिक कि जीए चलाता है लेकिन सवाल वाजिव है कि हर में पूछाहिं में एकमाल आता है अंने कुछ किया वक Dhabi तो चलिए क्योंकि जब कोई घटना होती है तो तुरंट करवाना जाए बाद में पता नहीं क्या अलग निकल जाए कोई पता थोड़न होता है अच्छा आपका उदर है तो आएए आई आपको बता दें कि पूरा ये जितने घर है एक धर भी है इधर कभी पूरा में तो ये भी आपका जोटे लाल टेलर हमारे पिता जी हमादा बड़ा बेटल नीरस कुमार हूं तीस तारीक को यहां जो लाटटी प्रवार में लाटटी इन्या चला है तो आनलोगों तो महां वहां दाग क्या हूं हां मेरे परिवार कि यह सब कर देखें कि था कि था हुएं भूरा हम अब कहाया था हैं किस समाज़ है हम दर्जी समास कर में तो क्या बोला जया ये यह經 वा और आके मार पीट करना सुरू कर दे उससे पहले क्या को छोगा था तो तीन सार पहले बयानमा कर रहा है तिन साल पहले गाली वो मियाँ से इकरा नामा लिखाया था यह बयानमा कर दे द्धम की देवा चाहती है और साथ केर से लागा दीवानी में अधिक नंग करके भैत्तु जब लोग मैलाए है जब उस दिल लडाई दंगा हुआ तो कहां थे आप लोग लोग पहुंचे हैं हम लोग पोशे हम लोग के गाली देलेले कंदी हैं तो नहीं कपड़ा उतार के मारें घृट फेक पेक के मारें चोटा भाई है यहीं पर लेबराना मिस्तिरियाना काम कर लेकिन लोग सबके अम लिखा चुके हैं अपीतार के लावतार को मसथर नेर समय कि अपरिवाल मा दुख है कि दिली मरें में तरी से आरहें थे ने तरी परिवाल मं जालें अ को Mr. आपके भी बता रहे हैं तो बताइए रोड से लेकर इतने भी पूरे माकान है और ये पूरा माकान सारा माकान हो इसे तो आप से क्या बोले है अगर ने भरी हो तो आगे ठेल दें तुमारा मसाला खराब हो कुछ हो माकाई ना पई हो अच्छा जहां जहीं हो यह वाला घर है आप नेरे तुम को देवालों काटी देवाल माठेली है तादी की जो रोड से लेकर हमने आप सभी को पूरा दिखाया था उसी पूरी जितने जितने भी घर इसमें आपको देख रहे हैं यह सारे घर यापका घर है अच्छा उसी दिन किराई गई थी ती हम आए भी आदमी हैं सर देखो लट परी है सर अचा आप भीमार खाये तो सोच सकते हैं किस तरीके से चाहे महिलाएं हो औरते हो बुजुर्ग हो जो कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे कि कभी हमको लाठी डंडा चलाना पड़ेगा उनको मजबूर कर दिये हैं कि बैया जो 30-30 साल कब से आप यहां रह रहे हैं तो सकते हैं किस तरीके से आपको बता दें कि यह एक खुली घुनड़ी है जीने के बड़ा सवाल है और मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से सेर करें क्योंकि यह जितने घर हैं गरीब परिवार से हैं दलित समुदाय से हैं तमाम सारे अपर क्लास लोग भी है लेकिन एक घर अपर क्लास के ठाकूर साप भी हैं लेकिन वो बिकलांग है तीनों बेचारे इस तरीके से प्रतालित किया रहा है क्या अब इनके घर में जिससे लडाई हुई है बेचारे घर से बाहर है कि पकड़ के ठाब बन कर दिया जाएगा तो यहां पर बाते हुई है हमां लोगन की अब ही लेकिन लोग फिर हांब होंगे मारने के लिए इस पहले भी दासा से घर लाई तो चुछ बिलवाया गया था उसके बास साम को लोग मानने के लिए धंकी दिया थे मानने भी आता है हमारे पारवार को कि सब आप रिकोर करिये जाए जाए हम लोग है हम लोग हर बजार हाट जाए तो मार पीट थी पर आप तक दफी दे आप साब और आज देए अगर आप वीडियो को देख रहे हैं मैं अभी टैक करने वाला हूं सबको यह गरीब परिवार है जो बैचारे डरे हुए हैं सहमे हुए है आप से एक उम्मीद है न्याए की उम्मीद है कि आप लोग सत्ता में अज़ता है परसासन में है इन गरीब परिवारों की मदद करें कि वेड़ और इंके खिलाब मेफाईयार दर्ज हो चुकी है मारा जा रहा है लेकिन चे पोली ordinance से ले चले यह मारने के लिए नोगी है पीछे घार रही हो लगा रहे है कर भी एक पीछ लगाया को जाए ने नहीं हो जो बड़ा तकारी तुन्दा को नहीं हो नहीं है झाल जाए जाए जो बडास्कारी विडियो को कि हम गरीबों को न्या दिलाया जाए तब हम सरकार कि जाय कार करेंगे सब्सक्री कार करेंगे Уक Wouldn't zwei लेकिन हम सभी को ने चाहिए हुस कषा हमारे अधिया जया है टॉक अरिकिसम्ट जाये और हुन दिल क्यों दिल स्वेगा है बाहर जा यह दो बच्टन का रोके परें चार दिन से मध्दूरी कीटा गरा कर रहे हैं यहां का करें बाहर भेदी तो हमका सब कमाट डाव है और तन का परिवार का तो आप सभी से जिद्रे भी लोग वीडियो को देख रहे हैं उन सभी सही रिक्वेश्ट है कि वीडियो को जदा जदा सेर करें क्योंकि आपको बता दी कि मामला काफी गंभीर है और जिस तरीके से चीजे चल रही हैं यहां पर यह तमाम सारे गरीब परिवार जिस तरीके से प्रताडित किया गया और जिस तरीके से एक यह डराने का महौल डर का महौल उत्तर प्रदेश के राइब परेली से अभी कल उनसे भी मुलाकात करेंगी कि आखिर इस मामले में आपने किया क्या क्या इन गरीबों को अपने घर में रहने का अधिकार नहीं है कोई भी दबंगा कि किस तरीके से कुछ भी कह सकता है क्या यह एक बढ़ा सवाल है और सवाल बहुत ही गंभीर है क्योंकि जिस तरीके से इस मुद्दे को क्रास करके बहुत ही ढीले तरीके से बताने की कोशिश की जा रही है, ये एक बड़ा विसे है, फिलाल इस मामले में जो भी चीजे होंगी हम आपको एक एक अपडेट देंगे, लेकिन इस गरीब परिवार के साथ खड़ा होने वाल आज के समय में कौन है, ये एक ही परिवार नहीं है, इस तरीके के हमने आपको बताए कि तमाम सारे घर परिवार हैं, उधर से लेके ये पूरे रोट की जमीने, जिस तरीके से आज कबजा करने की बात की जा रही है, जिस तरीके से दबंगई के उससे ये गरीब परिवार कहां जाएं चलिए फिलहाल मैं हूँ मुकेश कुमार भीरो रुपोर्ट न्यू जमाला